नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे 27 मार्च के लिए ड्रीम फॉक्स में क्या क्या लेवल से टारगेट को फॉलो करने की आवश्यकता रहेगी। दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे हमने आपके सामने ड्रीम फॉक्स का लगाया वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट को। अगर आप देखेंगे स्टॉक के लिए एक सपोर्ट लाइन यहाँ पे है और स्टॉक इसी को सपोर्ट लेके ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो संभावना क्या रहेगा, यहाँ पे अगर नीचे आएगा यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर से बाउंस कर सकता है। दोस्तों अगर हम इसको डेली टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो हमें क्या दिखाई दे रहा है उसको थोड़ी सी नज़र डालेंगे, राइट। दोस्तों ये हमने जो सपोर्ट लाइन ड्रॉ किया था वो सपोर्ट लाइन तो यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है, लेकिन लेकिन दोस्तों यहाँ से अगर थोड़ा सा और ध्यान देंगे, एक अप ट्रेंड यहाँ पे कंटिन्यू कर रहा था, उसके बाद इसका ब्रेक डाउन करके नीचे ट्रेड कर रहा है। तो जैसे हमने देखा कि प्राइस अगर यहाँ से और भी नीचे आने का भी संभावना देखने को मिल सकता है। अभी के लिए आपको क्या करना चाहिए, अगर आप ऊपर के बारे में सोच रहे हैं तो आपको चार सौ तिहत्तर पॉइंट सेवन फाइव का रेजिस्टेंस को इंतजार करना चाहिए। अगर इसको ब्रेकआउट करेगा तभी ऊपर जाएगा। अगर आप नीचे की साइड सोच रहे हैं तो आपके लिए स्टॉप लॉस रहेगा यहाँ पे three ninety nine point two five का, राइट। तो इसके नीचे अगर जाता है तो प्राइस क्लियर गिरेगा, फिर जाएगा यहाँ पे थ्री एट्टी वन का। अगर इसके नीचे भी जाता है तो three fifty nine point three five का। दोस्तों दोनों लेवल हमने आपके साथ में डिस्कस किया है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन की कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन को हमें कौन से कौन से लेवल्स को फॉलो करना रहेगा। दोस्तों हमने चार्ट को लगाया यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम पर। अभी के लिए जो आपको सपोर्ट लाइन फॉलो करना चाहिए, सपोर्ट लाइन आ रहा है आ रहा है चार सौ अठारह पॉइंट सेवन फाइव का। दूसरा सपोर्ट लाइन आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे चार सौ चार पॉइंट फाइव जीरो, तीसरा दिखाई दे रहा है थ्री नाइन्टी नाइन। रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें तो आपको रेजिस्टेंस फॉलो करना चाहिए चार सौ छब्बीस पॉइंट सेवन जीरो, दूसरा रेजिस्टेंस फॉलो करना चाहिए आपको चार सौ चौंतीस का, तीसरा रेजिस्टेंस फॉलो करना चाहिए आपको चार सौ बयालीस। दोस्तों इस तरह और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। धन्यवाद।